हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। जी हाँ, हम डिस्कस करने वाले हैं गियर बॉक्स overheat होने के बारे में। हम जानेंगे कि आखिर गियर बॉक्स overheat क्यों होता है और गियर बॉक्स overheat होने से क्या-क्या प्रॉब्लम्स आएंगी, और हम ये भी जानेंगे कि इसका solution क्या है। गियर बॉक्स overheat होना एक कॉमन प्रॉब्लम है जिसे कि इंडस्ट्रीज में आप सभी ने कभी ना कभी फेस किया होगा। तो चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं गियर बॉक्स overheating के बारे में। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 1000 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले हम ये डिस्कशन कर लेते हैं कि गियर बॉक्स के overheat होने से क्या-क्या प्रॉब्लम्स आएंगी। नॉर्मल ऑपरेटिंग कंडीशंस में अगर हम गियर बॉक्स की बात करें तो गियर बॉक्स का temperature जो है 40 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 60 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। ये इसका नॉर्मल ऑपरेटिंग temperature रेंज है। जैसे ही आपका गियर बॉक्स ये temperature लिमिट को क्रॉस करता है, इसका मतलब 60 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा temperature पर है, इसका मतलब वो overheat हो चुका है। अब देखिए, गियर बॉक्स अगर overheat होता है तो उसका सबसे पहले इफेक्ट पड़ता है उसके ल्यूब्रिकेशन पर। ल्यूब्रिकेशन, जैसे कि हम सभी को पता है, गियर बॉक्स में गियर ऑयल को यूज़ किया जाता है ल्यूब्रिकेशन के लिए, उसमें ऑयल फिलअप किया जाता है। तो ऑयल की विस्कोसिटी temperature के साथ डिक्रीज होती है, यानी कि जैसे जैसे temperature बढ़ता जाएगा उसकी ऑयल की विस्कोसिटी जो है वो डिक्रीज होती जाएगी। और जैसे ही विस्कोसिटी डिक्रीज होने लगी ऑयल की, इसका मतलब ये है कि वहाँ पर विस्कोसिटी जो है, ल्यूब्रिकेशन जो है वो प्रॉपर नहीं होगी, जो कि आपके गियर ऑयल का काम है। उसका फंक्शन है गियर बॉक्स को ल्यूब्रिकेट करना, फ्रिक्शन को रिड्यूस करना और गियर्स को, उसके कंपोनेंट्स को, पार्ट्स को सेव रखना। तो विस्कोसिटी कम होने से ये प्रॉपर नहीं हो पाएगी, जो कि आपके गियर बॉक्स के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन सकती है और जिससे कि आपकी गियर बॉक्स की लाइफ कम होती है और गियर बॉक्स फेल भी हो सकता है। गियर बॉक्स overheat होने से दूसरा एक और प्रॉब्लम जो हमारे सामने सबसे ज़्यादा आता है वो ये है कि गियर बॉक्स में जो सील्स लगी हुई होती हैं रबर की शाफ्ट के पास में, जिसका काम होता है ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल को बाहर लीक ना करने देना, तो overheat होने की वजह से, हीटिंग की वजह से ये सील जो है उसके डैमेज होने के चांसेस बढ़ते हैं, जिससे कि गियर बॉक्स में लीकेजेस हो जाती हैं।
और ये आपके गियर बॉक्स के लिए सही नहीं है। अगर हम सीधा और सिंपल शब्द में अगर कहें तो overheat होने से हमारे गियर बॉक्स की परफॉर्मेंस भी कम हो जाएगी, गियर बॉक्स की लाइफ भी कम हो जाएगी। तो चलिए अब जानते हैं कि गियर बॉक्स के overheat होने के क्या-क्या रीजंस होते हैं। तो सबसे पहला रीज़न है गियर बॉक्स में एक्सेस ऑयल लेवल फिल कर देना, यानी कि मोस्टली 90% केसेस में गियर बॉक्स के हीट होने का यही कारण होता है। अगर देखिए किसी भी गियर बॉक्स में ऑयल लेवल इंडिकेटर होता है, उस ऑयल लेवल इंडिकेटर में आपको बिल्कुल परफेक्ट ऑयल लेवल जो है वो फिल करना है। अगर आप उससे ज़्यादा ऑयल फिलअप करेंगे तो आपका गियर बॉक्स हीट होगा। अब इस बात को सुनने के बाद आपके माइंड में ज़रूर ये क्वेश्चन आया होगा कि अगर ऑयल ज़्यादा है तो फिर हीट क्यों हो रहा है, क्योंकि ल्यूब्रिकेशन तो अच्छे से होना चाहिए, ज़्यादा ऑयल है तो फिर। तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। देखिए, जो गियर बॉक्स में गियर ऑयल को यूज़ किया जाता है जो कि ल्यूब्रिकेशन का काम करती है, ल्यूब्रिकेशन के साथ साथ उसका काम कूलिंग का भी होता है। गियर्स के ऑपरेशन की वजह से, मैशिंग की वजह से जो भी हीट जनरेट होती है उस हीट को एब्जॉर्ब करते हैं ये गियर ऑयल्स, ये ल्यूब्रिकेंट्स। तो उस हीट को ये एब्जॉर्ब करता है। तो क्योंकि अब आपके गियर बॉक्स में ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल फिलअप है तो ज़्यादा क्वांटिटी का ऑयल जो है वो हीट होगा, यानी कि आपके गियर बॉक्स के अंदर हीट कंटेंट जो है वो बढ़ते जाएगा। आपको बहुत आसान तरीके से समझाता हूँ। मान लीजिए आपने एक कंटेनर लिया है, एक बर्तन लिया है जिसमें आपने हाफ लीटर ऑयल लिया है, आधा लीटर ऑयल है जिसे आपने हीट किया है। एक टेम्परेचर पर हीट करने के बाद जब आप उसे छोड़ेंगे कूल होने के लिए तो वो कूल होगा। और एक दूसरा पैन आपने लिया है, दूसरा कंटेनर लिया है जिसमें एक लीटर आपने ऑयल लिया है, उसको जब आप हीट करेंगे तो जब कूल करने के लिए उसे छोड़ेंगे दोनों को, तो आप ये देखेंगे कि हाफ लीटर वाला यानी कि आधा लीटर जो ऑयल है वो जल्दी ठंडा होगा। क्यों? क्योंकि उसमें हीट कंटेंट कम है। यहाँ पर ज़्यादा ऑयल है एक लीटर वाले में, इसलिए उसे ज़्यादा समय लग रहा है। सेम यही चीज़ होगा आपके गियर बॉक्स के साथ ही। गियर बॉक्स में अगर ज़्यादा ऑयल होगा तो उसे कूल होने में भी ज़्यादा समय लगेगा। अब आपने देखा होगा गियर बॉक्स में फिन्स लगे हुए होते हैं और पीछे में फ़ैन भी लगा हुआ होता है, जिसकी वजह से उसे वो कूल करता है। पर क्योंकि यहाँ पर ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा है तो वो कूलिंग प्रॉपर नहीं हो पाएगी, जिसकी वजह से आपके गियर बॉक्स का टेम्परेचर धीरे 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 बढ़ता जाएगा। तो ये तो हो गया पहला रीज़न। अब बात करते हैं दूसरे रीज़न की, जो कि है इसका ठीक उल्टा। जी हाँ, अगर आपके गियर बॉक्स में ऑयल लेवल जो है वो बहुत कम होगा, यानी कि लेवल से कम अगर ऑयल आपने फिल किया है गियर बॉक्स में, तो भी आपके गियर बॉक्स जो है वो हीट होंगे। कैसे? क्योंकि देखिए गियर बॉक्स में जो ल्यूब्रिकेंट्स है उसका काम है ल्यूब्रिकेशन करना, साथ में कूलिंग करना।
अब देखिए यहाँ पर जब अगर कम ऑयल है तो वो अच्छे से गियर्स में लगेगा नहीं, है ना, गियर्स में जो लेयर्स है वो प्रॉपर नहीं बना पाएगा, जिसकी वजह से फ्रिक्शन ज़्यादा होगा, ज़्यादा फ्रिक्शन होने से ज़्यादा हीट जनरेट होगा और इस वजह से आपके गियर बॉक्स का टेम्परेचर जो है वो बढ़ता जाएगा। ये हो गए दो रीज़न। इसके अलावा रीज़न्स हैं जो कूलिंग सिस्टम है हमारे गियर बॉक्स की। गियर बॉक्स में आपने देखा होगा फिन्स लगे हुए होते हैं और पीछे में फ़ैन लगा हुआ होता है, तो फ़ैन का कवर होता है। अगर आपका गियर बॉक्स जो है वो डस्टी एटमॉस्फेयर में है, है ना, तो क्या होता है ये आपके फिन्स के ऊपर में एक लेयर बना जा देता है, परत एक डस्ट की जो है उन फिन्स के ऊपर चढ़ जाती है, जिसकी वजह से एटमॉस्फेयर में जो हीट लॉस होना चाहिए और जो गियर बॉक्स की कूलिंग होनी चाहिए वो नहीं हो पाती है। दूसरी चीज़ ये है कि जो गियर बॉक्स के फ़ैन है, फ़ैन का जो कवर होता है उसमें भी ये डस्ट पार्टिकल्स आकर के स्टिक हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनका सक्शन एरिया कम हो जाता है, जिसकी वजह से वो प्रॉपर कूलिंग नहीं हो पाती और आपका गियर बॉक्स जो है वो हीट हो जाता है, ओवर हीट हो जाता है। इसके अलावा एक और रीज़न है, अगर आपके गियर बॉक्स में जो ऑयल यूज़ हो रहा है अगर वो ऑयल ख़राब हो चुका है, देखिए किसी भी चीज़ की एक लाइफ होती है, है ना, लाइफ साइकिल होती है। अगर आपके गियर बॉक्स में जो आपने ऑयल टॉपअप किया है उसमें उसकी लाइफ कंप्लीट हो चुकी है, एक समय के बाद उसे रिप्लेस करना ज़रूरी होता है, यानी कि पुराने ऑयल को आपको ड्रेन आउट कर देना है और नए ऑयल को आपको वहाँ पर फिलअप करना है। एक समय के बाद में क्या होती है, आपके ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल की विस्कोसिटी धीरे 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 डिक्रीज़ होती जाती है और डिक्रीज़ होने की वजह से फिर वो अपना फंक्शन जो है उसका ल्यूब्रिकेशन वो परफॉर्म नहीं कर पाती और इसी वजह से गियर बॉक्स आपका ओवर हीट होने लगता है। तो ये थे कुछ कॉमन रीजंस जिसकी वजह से आपके गियर बॉक्स जो है वो ओवर हीट होते हैं, यानी कि गियर बॉक्स में ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम आती है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ कॉमन रीजंस जिसकी वजह से आपके गियर बॉक्स में ओवर हीटिंग होती है। तो अगर इसके अलावा भी और कोई रीजंस होते हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं आपके हिसाब से। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।